Film के शुरुआत में हम मारिया को उसके पिता के फ्यूनरल पर देखते हैं, जिसके बाद मारिया की केयरटेकर मिस हेलोट्रूप उसे एक वकील के पास ले जाती हैं, जो मारिया को उसके पिता की वसीयत के तौर पे एक किताब देते हैं। दरअसल मारिया के पिता के ऊपर इतना कर्ज था कि वसीयत में वो सिर्फ एक किताब ही छोड़ गए थे, इसलिए अब वो उस किताब को पढ़ती है जिसमें लिखा था कि बहुत साल पहले एक खूबसूरत महिला जिसका दिल बहुत पवित्र था उसे चांद ने कुछ खूबसूरत मोती दिए थे, इसलिए उस दिन के बाद से लोग उसे मून प्रिंसेस के नाम से जानने लगे। फिर कुछ दिन के बाद मून प्रिंसेस की शादी मैरी वेदर परिवार के राजकुमार सर वॉल्फ से हुई। मून प्रिंसेस को उसके पिता जो कि डेनोयर क्लैन से थे, उन्होंने उसे एक काला शेर गिफ्ट किया और सर रॉल्फ ने अपने पत्नी को एक यूनिकॉर्न गिफ्ट दिया, जिसके बाद मून प्रिंसेस ने इस खुशी के मौके पर सबको मून पर्ल्स के बारे में बताया, जिसमें गजब की दिव्य शक्ति थी और वो किसी भी इच्छा को पूरा कर सकता था। जिसके बाद मारिया उस किताब को पढ़ना बंद कर देती है। अब आगे हम मारिया को मिस हेलोट्रॉप के साथ अपने अंकल के घर जाते देखते हैं, क्योंकि अब उसके पास अपना खुद का घर तक नहीं बचा। और जब वो अंकल के घर के पास पहुंचने ही वाली थी कि तभी उसके घोड़ा गाड़ी पर दो लोग हमला कर देते हैं, लेकिन वो उनसे बचकर अपने अंकल बेंजामिन के घर पहुंच जाती है, जिनके पास काले रंग का एक बड़ा डॉग होता है, जिससे मिस हेलीट्रूप और मैरिया दोनों भी डर जाते हैं। फिर तब बेंजामिन मैरिया को बताता है कि इसका नाम रॉल्फ है और ये मैरी विदर पर हमला नहीं करता, यानी कि मैरिया भी मैरी विदर परिवार की थी। वहीं बेंजामिन स्वभाव से थोड़ा खड़ूस थे और वो मिस हेलीट्रॉप और मैरिया को अलग अलग फ्लोर पे कमरे देते हैं, इसलिए अब मैरिया अपने कमरे में जाती है जहां की छत पर बहुत सारे तारे थे, जिन्हें देखकर मारिया एकदम आश्चर्यचकित रह जाती है। वहीं अगली सुबह मारिया के जगने पर उसे अपने पास एक ड्रेस रखी हुई मिलती है जिस पर एल लिखा हुआ था। फिर वो उस किताब को लेकर नीचे नाश्ता करने जाती है, लेकिन उसके अंकल उससे वो किताब छीन लेते हैं, जिसकी वजह से मारिया उनसे नाराज हो जाती है। अब नाश्ते के दौरान मिस हेलीट्रॉप बहुत बातें कर रही थी, जिस पर बेंजामिन कहते कि क्या एक आदमी अपने घर में शांति से नाश्ता भी नहीं कर सकता, जिस पर मारिया जवाब देती है कि अगर आपको इतना ही शांति पसंद थी तो आपने हमें यहाँ रहने के लिए क्यों बुलाया। फिर बेंजामिन जवाब देते हैं कि यही तुम्हारा घर है। आगे वो उन दोनों को कुछ और कमरे दिखाते हैं, साथ ही साथ मारिया को जंगल से दूर रहने की सलाह भी देते हैं। फिर तब मारिया पिछले दिन की घटना को बताते हुए पूछती है कि कल दो लोगों ने उन पर हमला किया था, वो कौन थे, जिस पर बेंजामिन बताते हैं कि वो लोग डेनोर क्लैन के लोग थे। जिस पर मारिया फिर से पूछती है कि क्या ये लोग उसी किताब वाले डिनोर क्लैन हैं, पर इस सवाल पर उसके अंकल कोई सीधा जवाब नहीं देते।
अब रात में मारिया अपने बेड पर होती है जहां उसे अपनी छत के सितारे टूट कर गिरते हुए दिखाई देते हैं। वहीं अगली सुबह वो जब नीचे जाती है तो उसे एक पियानो अपने आप ही बजता हुआ दिखाई देता है और वो भी उस पियानो को बजाने लगती है और उसे ऐसा करते हुए अंकल बेंजामिन देख लेते हैं। वो उसे अब बाहर बुलाते हैं और घुड़सवारी के लिए कहते हैं, जिस पर मारिया थोड़ा हिचकिचाती है, लेकिन बेंजामिन उससे कहते हैं कि मेरीवेदर जन्म से ही अच्छे घुड़सवार होते हैं। जिसके बाद वो उस घोड़े की सवारी करती है और बेंजामिन से थोड़ा देर अकेला घुड़सवारी करने की इजाजत मांगती है, जिस पर वो उसे इस शर्त पर इजाजत देते हैं कि वो जंगल की तरफ नहीं जाएगी, इसलिए मारिया उनकी शर्त मान लेती है। लेकिन बेंजामिन के जाने के तुरंत बाद वो उस घोड़े को जंगल के बाहर छोड़कर पैदल ही अंदर चली जाती है, जहां उसे एक खरगोश दिखाई देता है जो कि एक पिंजरे में फंसा हुआ था और वो जैसे ही उसे छुड़ाने जाती है उस पर डीनोयर क्लैन के लोग हमला कर देते हैं, लेकिन ऐन मौके पर उसका डॉग आकर डीनोयर क्लैन के लोगों को भगा देता है। अब देखते ही देखते रात होने पर मारिया को एक यूनिकॉर्न दिखाई देता है और साथ ही साथ अपने कमरे की छत पर फिर से तारा टूट कर गिरता हुआ दिखाई देता है। जिसके बाद अगले दिन वो बेंजामिन से पूछती है कि आखिर इस घर में हो क्या रहा है। वो बताती है कि कभी यहाँ तारे टूटने लगते हैं तो कभी अपने आप ही पियानो बजने लगता है और यहाँ पर खाना कहाँ से आ रहा है, जबकि मुझे आज तक कोई किचन नहीं दिखा। जिस पर बेंजामिन दुखी होते हुए उसे कहते हैं कि क्या वो सवाल पूछना बंद करेगी और ऐसा कहकर वो वहां से चले जाते हैं। पर तभी वहां उनका डॉग रोल्फ आकर मारिया को अपने पीछे ले जाता है, जहां मारिया को एक दरवाजा दिखाई देता है जिसके अंदर जाने पर उसे स्कारलेट नाम का जादुई शेफ मिलता है जो अपने जादू से तरह तरह के व्यंजन बना रहा होता है। मारिया अब उसे पूछती है कि उसके अंकल ने उनकी किताब को कहाँ रखा है, जिस पर वो उसे उस किताब के लोकेशन बताता है, जहां जाकर मारिया उस किताब के आगे की कहानी पढ़ती है। और अब हमें पता चलता है कि उस जादुई मून पर्ल्स के बारे में जानकर दोनों परिवार यानी कि मेरीवेदर और डीनोयर क्लैन उन पर्ल्स को पाने के लिए अपने आप ही लड़ने लगे थे, जिन्हें लड़ता देख मून प्रिंसेस ने उन्हें श्राप दे दिया कि ठीक पांच हजारवें चांद की रात को ये घाटी पूरी तरह से अंधेरे में समा जाएगी और इससे तभी बचा जा सकता है जब एक सच्चे हृदय वाली मून प्रिंसेस आकर उन्हें बचाएगी। आप कहानी को पढ़कर मारिया स्कारलेट के पास जाती है और उसे कहती है कि ये घर भी शापित है, जिस पर स्कारलेट बताता है कि उस दिन के बाद से दोनों परिवार में दुश्मनी हो गई और सिर्फ मून प्रिंसेस ही उनके बीच की दुश्मनी को खत्म कराकर इस श्राप को खत्म कर सकती है। वो आगे ये भी शेयर करती है कि एक सच्ची मून प्रिंसेस यूनिकॉर्न को देख सकती है, जिस पर मारिया कहती है कि क्या मैं ही वो मून प्रिंसेस हूँ, जिसका वो भी कोई सीधा जवाब ना देकर स्कारलेट कहता है कि जब तक दोनों परिवार में दुश्मनी खत्म नहीं हो जाती और उन जादुई मून पर्ल्स को समुद्र में वापस नहीं डाला जाता तब तक ये श्राप खत्म नहीं होगा। फिर उसी रात मारिया को नींद नहीं आती और वो अगले दिन अपना सारा सामान एक बैग में भरकर वहां से भागने की सोचती है, लेकिन वो गलती से गुफा के पास पहुंच जाती है जिसके अंदर उसे लवडे नाम की महिला मिलती है। लवडे अब मारिया को बताती है कि वो भी एक मून प्रिंसेस थी, लेकिन वो इस श्राप को तोड़ने में नाकाम रही।
वहीं मारिया को लवडे के पास भी एल लिखा हुआ गाउन मिलता है, जिस पर मारिया समझ जाती है कि लवडे ने ही उसके लिए वो ड्रेस छोड़ा था। लवडे अब मारिया को बताती है कि जिस दिन मून प्रिंसेस का श्राप दिया था उस दिन पर्ल्स वाले बॉक्स को डीनोर क्लैन के लोगों ने छीन लिया, लेकिन उसकी चाबी को मैरीवेदर परिवार ने अपने पास रख लिया था। इससे अब मैरिया को याद आता है कि उस किताब में उसे एक चाबी भी मिली थी और वो उस चाबी को लेकर डीनोर क्लैन के किले में चली जाती है, पर वहां उसे बंदी बना लिया जाता है और वो उस चाबी को डीनोर क्लैन के सरदार को देती है। लेकिन सरदार बताता है कि वो बॉक्स खाली है क्योंकि मून पर्ल्स को मैरीवेदर परिवार ने चुरा लिया था। फिर वो अपने बेटे रॉबिन को आदेश देता है कि इस लड़की को कैद खाने में डाल दो और रॉबिन ऐसा ही करता है। लेकिन मारिया उस कैद खाने के गेटकीपर को ट्रिक करके वहां से भाग जाती है, पर अब डीन और क्लैन के लोग उसके पीछे लग जाते हैं और मारिया जंगल की तरफ भागती है, जहां भाग्य से उसे रॉल्फ मिल जाता है जो उसे सही सलामत घर पे ले आता है। अब एक और रात में मैरिया देखती है कि अब उसके कमरे में बहुत ही कम सितारे बचे हैं और तभी वो एक सीक्रेट दरवाजे से लवडे को अंदर आते हुए देखती है। लवडे अब उसे बताती है कि वो और बेंजामिन एक दूसरे से प्यार करते थे, लेकिन बेंजामिन को जैसे ही पता चला कि लवडे डीनोर क्लैन के सरदार की बेटी है, बेंजामिन ने उसे छोड़ दिया। पर वहीं अगले दिन मारिया को मून प्रिंसेस की पेंटिंग देखकर पता चलता है कि मून पर्ल्स कहाँ है। दरअसल मून पर्ल्स को मून प्रिंसेस ने एक बड़े पेड़ की जड़ों के नीचे छिपाया था, लेकिन उन्हें पाने के लिए उसे किसी ऐसे की जरूरत पड़ेगी जिसे जंगल का कोना कोना पता हो, इसलिए वो डीनोर क्लैन के सरदार के बेटे रॉबिन से मदद मांगने की सोचती है। वो अब बेंजामिन और लवडे को भी मिलाना चाहती थी, इसलिए वो एक प्लान बनाती है जहां बेंजामिन और लवडे के लिए वो चिट्ठी लिखती है और उन दोनों को लगता है कि उन दोनों ने ही एक दूसरे से मिलने के लिए चिट्ठी भेजी है, इसलिए इतने सालों के बाद एक दूसरे की चिट्ठी पढ़कर वो मिलते हैं। लेकिन जल्दी उन्हें पता चल जाता है कि मारिया ने उन्हें मिलाने के लिए ऐसा किया, जिसके बाद वो लोग मारिया को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं क्योंकि स्कारलेट से उन्हें पता चल जाता है कि मारिया रॉबिन के पास गई है। वहीं इधर मारिया रॉबिन को किसी तरह उसकी मदद करने के लिए मना लेती है और अब वो दोनों उस पेड़ की तरफ निकल पड़ते हैं। लेकिन रॉबिन के पिता को पता चल जाता है कि मारिया जंगल में आई हुई है, इसलिए अपने साथियों के साथ वो उसे ढूंढने निकल जाता है। वहीं मारिया के साथ उसका डॉग रॉल्फ भी होता है, पर उस पेड़ तक पहुंचने से ठीक पहले डीन और क्लैन के लोग रॉल्फ को एक गड्ढे में गिरा देते हैं और अंत में रॉबिन को भी पकड़ लेते हैं, जिससे मारिया अकेली पड़ जाती है। पर फिर तभी उसे फिर से यूनिकॉर्न दिखाई देता है जो मारिया को उसी पेड़ की तरफ ले जाता है जहां मून प्रिंसेस ने मून पर्ल्स को छुपाया था। वहीं दूसरी तरफ रॉबिन को उसके पिता के पास ले जाया जाता है, जहां वो रॉबिन से कहते हैं कि तुम भी अपनी बहन की तरह गद्दार निकले। दरअसल लव डे रॉबिन की ही बहन थी और उसके पिता उसको इसलिए गद्दार कह रहे थे क्योंकि लव डे ने मैरीवेदर परिवार के लड़की से प्यार किया।
और आज रॉबिन भी मारिया की मदद कर रहा था, जो जाहिर है कि मैरीवेदर परिवार की ही बेटी है। वहीं इधर मारिया उस पेड़ तक पहुंचने वाली होती है कि तब तक सरदार उसे पकड़ लेता है और अब मारिया उसे कहती है कि आज ही पांच हजारवीं चांद की रात है और अगर उसने मून पल्स को समुद्र को नहीं लौटाया तो सब मारे जाएंगे, क्योंकि चांद इस धरती से टकरा जाएगा जिससे सब नष्ट हो जाएगा और हर तरफ अंधेरा फैल जाएगा। लेकिन सरदार उसकी एक नहीं सुनता, पर फिर रॉबिन किसी तरह खुद को छुड़ाकर अपने पिता से मारिया को बचाता है और पेड़ की तरफ भागता है। और अब तक रॉल्फ भी उस गड्ढे से बाहर आ चुका था, पर क्लैन का एक मेंबर रॉल्फ को गोली मार देता है, जिससे मौके पे ही उस बेचारे की मौत हो जाती है। इधर मारिया और रॉबिन पेड़ की जड़ से नीचे से होकर मून पर्ल्स हासिल कर लेते हैं, पर रॉबिन के पिता यानी कि डीनॉयर क्लैन के सरदार समझ चुका था कि मून पर्ल्स को हासिल करके मारिया कहाँ आएगी, इसलिए वो पहले ही समुद्र के पास ही पहाड़ी पर पहुंच जाता है और वहां पर बेंजामिन और लवडे भी आते हैं। बेंजामिन के अब आते ही सरदार उस पर टूट पड़ता है और बाकी लोग उसे रोकने की कोशिश करते हैं। वहीं तब तक वहां मारिया और रॉबिन भी आ जाते हैं। मारिया अब उन्हें अपनी दुश्मनी खत्म करने को कहती है, लेकिन वो एक नहीं सुनते, जिसके बाद मारिया मून पर्ल्स को समुद्र में फेंकती है जो वापस उसी के पास आ जाते हैं। इसलिए वो फिर से कोशिश करती है, लेकिन इस बार भी पर्ल्स वापस आ जाते हैं और ऊपर से इस बार उसके कपड़ों से चिपक जाते हैं। इसलिए मारिया खुद ही अब समुद्र में कूद जाती है, जिससे बेंजामिन, लवडे और रॉबिन को बहुत दुख होता है, क्योंकि उन्हें लगता है कि मारिया समुद्र में डूबकर मर जाएगी। पर फिर तभी अचानक एक बहुत बड़ी लहर आती है, जिन लहरों के साथ बहुत सारे घोड़े होते हैं और उन्हीं के बीच एक यूनिकॉर्न पर मैरिया भी बेहोश की हालत में होती है, जिसे वो यूनिकॉर्न उसी पहाड़ की चोटी पर ले आता है। दरअसल मून पर्ल्स के जादू की वजह से मारिया बच गई थी और उसी के प्रभाव से रॉल भी जिंदा होकर काले शेर में बदल जाता है। आप बेंजामिन लवडे को प्रपोज करते हैं। वहीं इधर रॉबिन भी मारिया को जीवित पाकर खुश होता है और अपने परिवार को खुश देकर सरदार भी दुश्मनी खत्म कर देता है। और इसी तरह मारिया उन सबको मून प्रिंसेस के श्राप से बचा लेती है। और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।